ये देखिए इसमें कितना सुनहरा कलर आया है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट और सॉफ्ट मठरी। ये मठरी हम मैदे से बनाएँगे और इसको हम किसी भी फैमिली फंक्शन या ओकेजन में बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब शुरू करते हैं मठरी बनाना। मठरी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में डालेंगे दो कप Maida. अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून नमक। नमक मैंने इसमें डाल दिया है। अब ये मैंने अजवाइन ली है एक टीस्पून, इसको हाथों में लेंगे, इसको थोड़ा सा क्रश करके हम डालेंगे। इससे इसमें खुशबू और टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छे आते हैं। मठरी में टेस्ट को और बढ़ाने के लिए मैं ले रही हूँ कसूरी मेथी। ये मैंने दो टीस्पून ली है। इसको भी हम हाथों से इस तरह से रगड़ के डालेंगे। मठरी को सॉफ्ट बनाने के लिए हम इसमें मोयन ऐड करेंगे। ये मैंने हाफ कप ऑयल लिया है, ये हम इसमें मिलाएँगे। अब हम इन सभी को हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हम हाथों से इस तरह से रगड़ते हुए मिक्स करेंगे। और अब चेक कर लेते हैं इसमें मोयन। इस तरह से हाथ में लेंगे और एक मुट्ठी बना के हम देखेंगे। ये देखिए, ये मुट्ठी बन रही है, मतलब हमारा मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और एक टाइट डो हमें तैयार करना है। ये डो हमारा तैयार हो गया है। ये देखिए, इस तरह का टाइट डो हमें चाहिए होगा। इसमें लगभग आधे कप जितना पानी लगा है। अब हम इसको 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। 10 मिनट बाद इसकी हम मठरी बनाएँगे। 10 मिनट हो गए हैं, हम डो को चेक कर लेते हैं। ये डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है। अब हम हाथों में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करके इस डो को थोड़ा सा मसलेंगे। डो को मसल के हमने सेट कर लिया है। अब हम इसको मट्ठी का शेप दे देते हैं। अब हम इस डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, उसको इस तरह से रोल करेंगे। ये हमें हाथों को दबाते हुए करना है और इस तरह से हम इसको मट्ठी का शेप दे देंगे। ये हमें थिकनेस में इतना मोटा चाहिए होगा।
ये सभी मैंने बनाकर तैयार कर ली है। अब इनको हम डीप फ्राई करेंगे। तो चलिए चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है। तेल गरम हो गया है। अब हम इन मठियों को तलेंगे। ये कढ़ाई में मैंने मठियां डाल दी हैं। एक बार में कढ़ाई में जितनी आएंगी उतनी ही हम डालेंगे। अभी हम इसको छेड़ेंगे नहीं, ये थोड़ा सा तल के ऊपर आ जाएंगी, उसके बाद इसको हम हिलाएंगे। ये नीचे से थोड़ी थोड़ी गोल्डन हो गई है, इसको अब हम टर्न कर लेते हैं। ये सभी मठियों को मैंने टर्न कर लिया है। अब दूसरी साइड से भी इसको मीडियम फ्लेम पे गोल्डन होने तक तलेंगे। ये सभी मठियां अच्छे से गोल्डन हो गई है और दोनों साइड से तल गई हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। इनको तलने में लगभग चार से पांच मिनट का समय लगा है। ये बाकी बची हुई मठियां भी हम इसी तरह से तलकर तैयार कर लेंगे। ये सभी मठी बनके तैयार हो गई है। ये देखिए इसमें कितना सुनहरा कलर आया है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.